तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR College में, जो कि डेडिकेटेड है हमारे प्यारे से कॉलेज के बच्चों के लिए। सो, जैसा कि आपको पता है कि हमने इस चैनल पे ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का एक न्यू बैच शुरू किया हुआ है और मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं, बायोलॉजी, जिसमें मैंने आपका फर्स्ट लेसन ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है, जिस लेसन का नाम क्या है, that is reproduction in lower and higher plants, ठीक है, जिसमें हम लोग प्लांट्स के रिप्रोडक्शन की बात कर रहे थे। और इसमें मैंने ऑलरेडी आप लोग को तीन लेक्चर दे दिए हैं, lecture number one, two and three. तो अभी तक अगर आपने नहीं देखा होगा तो पहले उन लेक्चर्स को जाके देख लेना, ठीक है। This is the lecture number fourth और यहां पे हम लोग आगे की बहुत सारी लेसन्स में डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। सो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमारा जो JR Tutorials का एप्लीकेशन है वो जरूर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ये जाना और सर्च करना प्ले स्टोर के ऊपर, तो आपको वहां हमारा एप्लीकेशन मिल जाएगा, उसे जरूर से जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि उसके ऊपर आप लोग को सारे के सारे चैप्टर वाइज नोट्स मिलने वाले हैं, क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे। तो ये सारी सारी चीजें वहां पे जरूर से उसको डाउनलोड कर लेना, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है, ठीक है। समझ में आ गया? तो वो जरूर से कर लेना। ऑल्सो अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, मुझसे कोई बातें करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली आप मेरे Instagram आईडी पे आके मुझे मैसेज और मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट आता है पूरे बायोलॉजी सेशन में, जितनी भी चीजें मैं पढ़ा रहा हूं, तो आप डायरेक्टली आके मुझे वहां पे मैसेज कर सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। सही है, ठीक है, चलेगा। अगर आपको मेरे लेक्चर पसंद भी आ रहे हैं तो भी आप वहां पे मुझे आके बता सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग ने स्टार्ट कर दिया था ये वाला लेसन, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग ने ये लेसन स्टार्ट कर दिया था जिसमें मैंने आप लोगों को ओवरव्यू कुछ बताया था कि इस, इस टाइप में हम लोग ये लेसन कंप्लीट करने वाले। तो सबसे पहले रिप्रोडक्शन की बात हुई थी, ठीक है, रिप्रोडक्शन की सबसे पहले बात हुई थी। रिप्रोडक्शन दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एक आपका sexual reproduction. So lecture number one में मैंने आप लोगों को एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बहुत सारी चीजें हम लोग ने बात की, ठीक है। जो लेक्चर नंबर टू था, ठीक है, उसके अंदर मेनली हम लोग ने मेल पार्ट के ऊपर फोकस किया था, that is microsporangiophanesis. जिसने नहीं देखा है जरूर से देख लेना लेक्चर नंबर टू और लेक्चर नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, उसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड में बनते ही बनते हैं, तो जरूर से उसे देख के आना, ठीक है। आज हम लोग अच्छा लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग ने फीमेल पार्ट कंप्लीट कर लिया था, तो आज हम लोग मेनली फोकस करेंगे पॉलिनेशन के ऊपर, ठीक है। किसके ऊपर फोकस करेंगे? पॉलिनेशन के ऊपर। देखो हम लोग ने मेल गैमेट बनाना सीख लिया, ठीक है, फीमेल गैमेट बनाना सीख लिया। अब उस मेल गैमेट को फीमेल गैमेट तक लेकर जाना पड़ेगा, तभी आगे चल के फर्टिलाइजेशन हो पाएगी। अगर फर्टिलाइजेशन करना है तो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का पास होना जरूरी है, सही है। तो इसी प्रोसेस को मेल गैमेट की, जो प्लांट का मेल गैमेट है उसे फीमेल गैमेट तक लेके जाने की ही प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, that is pollination. Clear है, समझ में आ गया? तो चलो पॉलिनेशन को पढ़ने से पहले आपको मैं कुछ बातें बताना चाहता हूं कि कितने टाइप्स के फ्लावर होते हैं और कितने टाइप्स के प्लांट्स होते हैं। देखो मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल ये एक प्लांट है, ठीक है, ये एक प्लांट है और इसके ऊपर एक ऐसा फ्लावर उग रहा है, इस प्लांट के ऊपर एक ऐसा फ्लावर उग रहा है जिसके पास मेल पार्ट भी प्रेजेंट है, जिसके पास मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है, ठीक है। ये जो स्टेमन है ये मेल पार्ट होता है फ्लावर का, और ये जो, अ, कार्पेल है that is pistil है, ये क्या होता है, फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का, सही है। तो एक ऐसा फ्लावर है, एक ऐसा फ्लावर है जिसके पास मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है, तो ऐसे फ्लावर को हम लोग क्या कहेंगे, ऐसे फ्लावर को हम लोग कहेंगे that is bisexual flower. हमेशा याद रखना, ऐसे फ्लावर को हम लोग क्या कहेंगे, that is bisexual flower, ठीक है, हमेशा याद रखना। और अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर किसी भी प्लांट में प्रेजेंट है, ठीक है, अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर किसी भी प्लांट में प्रेजेंट है तो उस प्लांट को हम लोग क्या कहेंगे, बाइसेक्सुअल प्लांट, ठीक है, हमेशा याद रखना ये बात। तो ये प्लांट क्या हो जाएगा, बाइसेक्सुअल प्लांट हो जाएगा। क्यों बाइसेक्सुअल प्लांट हो गया? क्योंकि इसी एक प्लांट के अंदर ऐसा फ्लावर प्रेजेंट है जिसके पास दो मेल गैमेट भी है और फीमेल गैमेट भी है। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया, समझा? ये एकदम इजी कंसेप्ट था ना कि एक ऐसा पेड़ है जिसमें ऐसे फ्लावर्स प्रेजेंट है, ठीक है, ऐसे फ्लावर्स प्रेजेंट है जिसके पास मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और तो और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है, तो ऐसे फ्लावर को हम लोग क्या कहेंगे, बाइसेक्सुअल फ्लावर, सही है। और बाइसेक्सुअल फ्लावर अगर किसी भी प्लांट में प्रेजेंट होगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, that is bisexual plant, सही है। इतनी बात समझ में आ गई। अब दूसरा केस देखो, दूसरा केस क्या है, एक फ्लावर है, सॉरी एक प्लांट है, वापस एक प्लांट ले लो, ठीक है, एक प्लांट ले लो। अब देखो इस प्लांट में, इस प्लांट में दो अलग-अलग फ्लावर पे, ठीक है, दो अलग-अलग फ्लावर पे मेल पार्ट है और फीमेल पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो फ्लावर है, ठीक है, ये फीमेल पार्ट है, सबको पता है, ये अपना carpel, it is the female part, और ये अपना स्टेमन, ये क्या है आपका मेल पार्ट, सही है। अब देखो इस प्लांट के अंदर, अगर मैं इस प्लांट की बात करूं तो इस प्लांट में आपका एक ऐसा फ्लावर है जो सिर्फ और सिर्फ क्या लेके चल रहा है, फीमेल पार्ट के लेके चल रहा है, और एक ऐसा फ्लावर है जो वो सिर्फ और सिर्फ मेल पार्ट को लेके चल रहा है। तो ऐसे फ्लावर्स जिनके पास सिर्फ एक ही, अ, गैमेट प्रेजेंट हो, एक ही सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो, ऐसे फ्लावर्स को हम लोग क्या कहेंगे, that is unisexual flower, unisexual flower. समझ में आई बात, ठीक है। यूनिसेक्सुअल मतलब इस प्लांट के अंदर जो फ्लावर्स है वो क्या है, यूनिसेक्सुअल है। लेकिन अगर मैं प्लांट की बात करूं तो देखो प्लांट के अंदर अगर मैं प्लांट की बात करूं तो एक ही प्लांट में मेल गैमेट भी प्रेजेंट है और एक ही प्लांट में फीमेल गैमेट भी प्रेजेंट है, सही बात है। इसी प्लांट में मेल गैमेट भी है और इसी प्लांट में फीमेल गैमेट भी है, तो फ्लावर्स तो यूनिसेक्सुअल हो गए। लेकिन अगर मैं इस प्लांट की बात करूंगा ना तो ये प्लांट अभी भी बाइसेक्सुअल होगा, ये प्लांट अभी भी क्या होगा, बाइसेक्सुअल प्लांट होगा। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? क्योंकि इस प्लांट के अंदर, एक ही प्लांट के अंदर दोनों टाइप के ऑर्गेनिज्म मिल रहे हैं, ठीक है। दोनों टाइप के ऑर्गेनिज्म मतलब क्या, दोनों जेंडर वाले ऑर्गेनिज्म, मतलब मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है, सही है। यहां तक समझ में आ गया। इसके अंदर क्या था, इसके अंदर क्या था कि एक ऐसा फ्लावर है, एक ऐसा फ्लावर है जो एक ही मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और उसमें फीमेल फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है, तो ऐसे फ्लावर को मैंने क्या बोला, बाइसेक्सुअल फ्लावर। लेकिन यहाँ पे देखो अलग अलग फ्लावर में अलग अलग जेंडर्स या फिर गैमेट्स प्रेजेंट है, तो ऐसे फ्लावर्स को मैं क्या कहूँगा, यूनिसेक्सुअल फ्लावर। लेकिन प्लांट्स की बात करें तो देखो इस प्लांट में भी दोनों पार्ट प्रेजेंट है, इसी एक प्लांट में भी दोनों पार्ट प्रेजेंट है, तो दोनों प्लांट क्या हो गए, दैट इज बाइसेक्सुअल प्लांट्स। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखो तीसरा केस, तीसरा केस में अब दो अलग अलग प्लांट होंगे, ठीक है, दो अलग अलग प्लांट होंगे। फॉर एग्जाम्पल ये एक प्लांट है और इसके साइड में एक दूसरा प्लांट है, ठीक है। अब इस वाले प्लांट में फीमेल पार्ट प्रेजेंट होगी, दैट इज कार्पेल, और इस वाले पार्ट में मेल पार्ट प्रेजेंट होंगे, दैट इज एंथर या एंड आप स्टेमन बोल सकते हो, ठीक है। इतना समझ में आ गया। यहाँ तक क्या चल रहा था, एक ही प्लांट की बात हो रही थी। अब देखो यहाँ पे दो प्लांट आ गया है, इस प्लांट में सिर्फ और सिर्फ फीमेल पार्ट प्रेजेंट है और इस वाले प्लांट में सिर्फ और सिर्फ मेल पार्ट प्रेजेंट है। सही है, इस वाले प्लांट में सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट है, मेल पार्ट प्रेजेंट है। अब देखो इन फ्लावर्स को मैं क्या कहूँगा, इन फ्लावर्स के पास सिर्फ एक ही गैमेट प्रेजेंट है, तो ये फ्लावर्स हमेशा क्या हो जाएँगे, यूनिसेक्सुअल फ्लावर। यूनिसेक्सुअल फ्लावर मतलब क्यों, क्योंकि इनके पास, ठीक है, इनके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही गैमेट प्रेजेंट है, ठीक है, इनके पास सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट है, एक ही गैमेट प्रेजेंट है। और अगर मैं प्लांट की बात करूँ तो अब देखो एक प्लांट के पास सिर्फ एक ही गैमेट प्रेजेंट है, एक प्लांट के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही गैमेट प्रेजेंट है। यहाँ पे देखो एक प्लांट के पास दोनों गैमेट प्रेजेंट होते थे, इसलिए इसे हम लोग बाइसेक्सुअल बोल रहे थे। लेकिन अब क्या हो रहा है, एक प्लांट के पास दोनों अलग अलग, ठीक है, एक प्लांट के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही टाइप के गैमेट बनाने वाले फ्लावर प्रेजेंट है, तो अब इस प्लांट को हम लोग कहेंगे दैट इज यूनिसेक्सुअल प्लांट। समझ में आया? इतना समझ में आ गया तो आपको आगे का पॉलिनेशन बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आई होप आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना, वीडियो को रोक करके पॉज करके, और इसे अपने नोटबुक में जरूर से बना लेना, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि बाइसेक्सुअल फ्लावर्स क्या होते हैं, यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स क्या होते हैं, बाइसेक्सुअल प्लांट्स क्या होते हैं और यूनिसेक्सुअल प्लांट्स क्या होते हैं, सही है। तो अब आ जाओ अपने मेन टॉपिक पे, दैट इज पॉलिनेशन। अब देखो पॉलिनेशन का जनरल सा मतलब क्या होता है, पॉलिनेशन का जनरल सा मतलब क्या होता है, मेल पार्ट को फीमेल पार्ट से मिलाना। अब देखो मेल पार्ट क्या है, मेल पार्ट अभी हम लोग ने बनाया था लेक्चर नंबर टू में, that is pollen grain. Pollen grain कैसा दिखता था, एक ऐसा बड़ा सा सेल होता था, ठीक है, एक ऐसा बड़ा सा सेल, और इस सेल के अंदर एक दूसरा सेल तैर रहा होता था, सही है, और इसके बाहर एक इंटाइन और एक्साइन की कवरिंग होती थी। इस बाहर वाले सेल को हम लोग क्या कहते थे, जिन बच्चों ने लेक्चर नंबर टू देखा है उन लोग को हर एक चीज पता होगी, यहाँ पे उन लोगों को नाम भी पता होगा। ये जो बाहर वाला सेल है इसे हम लोग कहते हैं दैट इज वेजिटेटिव सेल। मैं जनरेटिव लिखने जा रहा था, इसे हम लोग कहते हैं वेजिटेटिव सेल, ठीक है, इसे ही हम लोग ट्यूब सेल भी कहते हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया था लेक्चर नंबर टू में। और ये जो अंदर वाला सेल है इसे हम लोग क्या कहते हैं, दैट इज जनरेटिव सेल। इसे हम लोग क्या कहते हैं, जनरेटिव सेल। क्लियर है, इतनी बातें समझ में आ गई। जो बड़ा वाला सेल है, ठीक है, बाहर वाला सेल है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, वेजिटेटिव सेल या फिर ट्यूब सेल। ट्यूब सेल क्यों कहते हैं, क्योंकि आगे चल के ये पोलन ट्यूब फॉर्म करने वाला है। जब मैं आप लोग को पोलन पिस्टल इंटरेक्शन पढ़ाऊंगा तो उसमें बताऊंगा आप लोग को। अब इतना समझ में आ गया कि बड़े वाले सेल को वेजिटेटिव सेल या फिर ट्यूब सेल और अंदर वाले सेल को क्या कहते हैं, जनरेटिव सेल। इसके ऊपर दो कवरिंग लगी होती है, एक इंटाइन की और एक एंजाइम की, ठीक है। इंटाइन की जो कवरिंग होती है वो सेलुलोज और पेक्टिन से बनी है, और एंजाइम की जो कवरिंग है वो स्पोरोपोलेनिन से बनी है। समझ बताया था ना मैंने तुम लोग को, बहुत हार्ड कवरिंग होती है वो, सही है। तो it is the pollen grain, it is the pollen grain. और इसी पोलन ग्रेन में आगे चल के जब ये जो जनरेटिव सेल है ना, जब इसके अंदर माइटोसिस होगी तो यहां से जनरेटिव सेल से दो सेल बन जाएंगे और वो दो सेल क्या होंगे आपके मेल गैमेट। सही है, इतनी बातें क्लियर है। वहीं अगर मैं फीमेल गैमेट की बात करूं, फीमेल पार्ट की बात करूं, फीमेल पार्ट की बात करूं तो फीमेल पार्ट क्या होता है, दैट इज कार्पेल। कुछ ऐसा सा होता है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है। लेक्चर नंबर थ्री याद आ रहा है, ठीक है, लेक्चर नंबर थ्री में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। तो इसमें जो ऊपर वाला पार्ट होता है, दिस पार्ट, इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्टिग्मा, ठीक है। फिर ये जो नीचे वाला पार्ट होता है इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्टाइल, और ये होती है ओवरी, सही है। फिर ओवरी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, ओव्यूल, सही है। और ये ओव्यूल किस पे लगा हुआ रहता है, एक प्लेसेंटा नाम का एक होल्डर रहेगा, उस होल्डर पे ऐसे फ्यूनिकल नाम की एक डंडी कनेक्टेड रहती है। ये हम लोग ने ऑलरेडी लेक्चर नंबर थ्री में बात की हुई है। तो आई होप आप लोगों को इतना सब क्लियर होगा। अब देखो क्या होगा, जो प्लांट्स होते हैं वो खुद तो चल चल फिर सकते नहीं है, ठीक है, तो वो किसी मीडियम के थ्रू, ठीक है, किसी मीडियम के थ्रू, किसी एजेंट्स के थ्रू, एजेंट्स को हम लोग अभी पढ़ने वाले, तो एजेंट्स के थ्रू क्या होंगे, ये जो पोलन ग्रेन है, ठीक है, ये जो पोलन ग्रेन है, अब ये पोलन ग्रेन कहां लगते हैं सबको पता होना चाहिए, पोलन ग्रेन कहां लगते हैं, एंथर में, ठीक है, ऐसे एंथर रहता है ना, ऐसा कुछ मेल पार्ट होता है ना, तो मेल पार्ट में, ठीक है, मेल पार्ट में यहाँ पे ऐसे पोलन ग्रेन यहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है, ये पोलन ग्रेन यहाँ पे बन जाएंगे। अब किसी भी एजेंट्स के थ्रू, बहुत सारे टाइप्स के एजेंट होते हैं, ये पोलन ग्रेन यहां से उड़ के, ठीक है, यहां से उड़ लो या फिर किसी प्लांट के थ्रू बोल लो या फिर किसी एनिमल के थ्रू बोल लो, बर्ड के थ्रू बोल लो, इंसेक्ट के थ्रू बोल लो, ये उड़ के कहां पे आ जाएंगे, इस स्टिग्मा के ऊपर आ जाएंगे। कहां पे आ जाएंगे, इस स्टिग्मा के ऊपर आ जाएंगे। देखो क्या बोला मैंने, पोलन ग्रेन बने कहां पे, ध्यान से सुनो, पोलन ग्रेन बने कहां पे, एंथर में, सही है। एंथर मैंने आप लोगों को पढ़ा था ना, एंथर के अंदर लोब्स होते हैं, लोब्स को हम लोग थीका बोलते हैं, फिर थीका के अंदर माइक्रोस्पोरेंजियम होता है, उसके अंदर सेल्स भरे रहते हैं, अपना स्पोरोजेनिस टिश्यू भरा हुआ रहता है, फिर उसके अंदर से उसके अंदर फॉर्मेशन होता है ना पोलन ग्रेन का। तो एक्चुअली जो पोलन ग्रेन है वो कहां बने हुए हैं, एंथर के अंदर बने हुए, मेनली बात करें तो। फिर इस एंथर के अंदर जैसे ही पोलन ग्रेन का कंप्लीशन होता है, जैसे पोलन ग्रेन कंप्लीटली बन जाते हैं, अब ये यहां से ऐसे उड़ने लगते हैं, ठीक है, किसी भी मीडियम के थ्रू, चाहे हवा से ले लो, ठीक है। अभी आप लोग तुम लोग को पढ़ाऊंगा मैं एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन क्या होता है। तो बड़े साइज के एजेंट्स होते हैं, हवा से भी पोलन ग्रेन ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं जैसे हनी बीज है, अब हनी बी आई है फ्लावर के ऊपर, अ, नेक्टर लेने के लिए, ठीक है। नेक्टर, नेक्टोरिस नाम का ग्लैंड होता है जिसमें नेक्टर प्रेजेंट होता है, तो नेक्टर लेने के लिए आती है वो, ऐसे फ्लावर के ऊपर बैठती है तो उसके बॉडी के ऊपर सारे के सारे पोलन ग्रेन ऐसे चिपक जाते हैं। फिर वो उड़ के एक फ्लावर, एक, अ, फ्लावर से दूसरे फ्लावर जाएगी, तो दूसरे फ्लावर में जब बैठेगी तो वो पोलन ग्रेन दूसरे फ्लावर में डिपोजिट कर देगी। समझ में आ रही बात? तो वो कहां पहुंच जाएंगे, इसके स्टिग्मा के ऊपर पहुंच जाएंगे, ठीक है। कहां पहुंच जाएंगे, दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर पहुंच जाएंगे। इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं पॉलिनेशन, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन। समझ में आया? तो अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होगा, the transfer of, the transfer of, किसका ट्रांसफर हो रहा है, पोलन ग्रेन, ठीक है। The transfer of pollen grain into stigma, क्या बोला मैंने, ठीक है, the transfer of pollen grain into stigma, मतलब पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हो रहा है कहां पे, स्टिग्मा में हो रहा है, फ्रॉम एंथर, कहां से, एंथर से, ठीक है। एंथर से पोलन ग्रेन का ट्रांसफर होना और वो कहां पहुंचेगा, स्टिग्मा पे पहुंचना, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, that is pollination, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन। क्लियर है, समझ में आ गया पॉलिनेशन क्या होता है? I hope आप लोगों को एकदम अच्छे से क्लियरली समझ में आ गया होगा कि पॉलिनेशन आखिरकार होती क्या है। सिंपल सी बात है, एंथर क्या बनाएगा, पोलन ग्रेन बनाएगा। ये पोलन ग्रेन बहुत सारे किसी भी मीडियम से उड़ के उड़ के कहां पहुंच जाएंगे, स्टिग्मा के ऊपर पहुंच जाएंगे। इतनी सी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन। अब इसके आगे जो प्रोसेस कंटिन्यू होगी वो पॉलिनेशन का पार्ट नहीं है, ठीक है, वो अलग पार्ट है पोलन पिस्टल इंटरेक्शन का, वो हम लोग किसी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। लेकिन अभी I hope आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। समझ में आया, ठीक है, समझ में आया। अब देखो पॉलिनेशन तीन प्रकार की होती है, ठीक है। पॉलिनेशन मेनली पॉलिनेशन दो प्रकार की होती है, लेकिन आगे चल के वो तीन टाइप्स में डिवाइड होने वाली है। तो देखो अगर मैं पहले तो ये क्लियर कर लेता हूं, पॉलिनेशन मेनली दो टाइप की होती है, आगे हम लोग उसको दो पार्ट में डिवाइड और करेंगे, टेंशन मत लो। तो पॉलिनेशन दो टाइप की होती है, एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन। अब देखो सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब क्या है, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। एक फ्लावर है, ठीक है, एक फ्लावर है, इस फ्लावर में क्या लगा हुआ है, स्टिग्मा लगा है, ठीक है। इस फ्लावर में क्या लगा हुआ है, स्टिग्मा मतलब क्या, कार्पेल लगा हुआ है। और इसी फ्लावर में, इसी फ्लावर में यहाँ पे मेल पार्ट भी लगा हुआ है। तो ये कौन सा फ्लावर हो गया, it is the bisexual flower. मानते हो, अभी पढ़ाया ना मैंने आप लोग को, ये फ्लावर कौन सा हो गया, it is the bisexual flower. अब अगर ध्यान से सुनो, अब अगर इस फ्लावर का ही जो पोलन ग्रेन है, वो उड़ के इसी फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर आ जाए, ठीक है, इस फ्लावर का पोलन ग्रेन उड़ के अगर इसी फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर आ जाए तो ऐसे कंडीशन को हम लोग कहेंगे सेल्फ पॉलिनेशन। मतलब जो प्लांट्स हैं, जो फ्लावर हैं, वो खुद में ही क्या कर रहे हैं, पॉलिनेशन कर रहे हैं, ठीक है। सेल्फ पॉलिनेशन मतलब क्या, ये खुद में ही क्या कर रहे हैं, पॉलिनेशन कर रहे हैं। समझ में आ रही है बात? सेल्फ पॉलिनेशन समझ में आ गया। अब सेल्फ पॉलिनेशन एक और प्रकार का हो सकता है, जैसे अभी तो ये बाइसेक्सुअल फ्लावर की बात होगी, लेकिन यहां पे देख लो, यहां पे तुम लोग अच्छे समझ जाएगा। देखो ये है बाइसेक्सुअल फ्लावर। अब अगर ध्यान से सुनो, अगर जो पोलन ग्रेन है वो इसी के एंथर से निकल के इसी के स्टिग्मा पे गिर गया, ठीक है, तो ये हो जाएगा सेल्फ पॉलिनेशन। मतलब खुद का ही पोलन ग्रेन खुद के ही स्टिग्मा को क्या कर रहा है, फर्टिलाइज कर रहा है, सही है। तो इसको हम लोग कहेंगे सेल्फ पॉलिनेशन। ये आ गया सेल्फ पॉलिनेशन की कैटेगरी में, सही है। अब देखो इस केस में देखो, अगर देखो अब यहां पे क्या है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर है। अब प्लांट तो एक ही है, ठीक है, प्लांट एक ही है, लेकिन फ्लावर क्या है, यूनिसेक्सुअल। तो इसके ऊपर यहां पे क्या बनेंगे, पोलन ग्रेन बनेंगे। तो अगर इसका पोलन ग्रेन उड़ के इसके स्टिग्मा पे आ जाए, मतलब एक ही प्लांट का पोलन ग्रेन अलग अलग फ्लावर है, देखो अलग अलग फ्लावर है, प्लांट सेम है, तो अगर इसका पोलन ग्रेन उड़ के इसी के फ्लावर पे आ जाए तो इसे क्या कहेंगे, इसे भी आप सेल्फ पॉलिनेशन ही कहोगे। मतलब क्यों, क्योंकि देखो यहां पे जेनेटिक्स चेंज नहीं होते ना, एक ही प्लांट है तो इसके अंदर जो जीन रहेगा, इसके अंदर जो डीएनए रहेगा वही सेम टू सेम डीएनए इसके पास भी तो रहेगा, सेम ही प्लांट है ना, प्लांट चेंज नहीं हो रहा है, सही है। तो अगर सेम प्लांट से लेके सेम प्लांट पे ही अगर पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हो रहा है तो इसे भी हम लोग सेल्फ पॉलिनेशन की कैटेगरी में ही रखेंगे, ठीक है, इसे भी हम लोग सेल्फ पॉलिनेशन कैटेगरी में रखेंगे। सेल्फ मतलब क्या कि खुद ही के पोलन ग्रेन खुद ही को, खुद ही के स्टिग्मा को क्या कर रहे हैं, फर्टिलाइज कर रहे हैं, या फिर वहां तक ट्रांसफर हो रहे हैं। क्लियर है, ये समझ में आ गया। तो ये दोनों सेल्फ पॉलिनेशन हो सकती है, लेकिन एक होती है क्रॉस पॉलिनेशन। क्रॉस पॉलिनेशन मतलब क्या है कि दो अलग अलग फ्लावर प्रेजेंट होंगे, अलग अलग प्लांट प्रेजेंट होंगे, ठीक है, अलग अलग प्लांट प्रेजेंट होंगे, और इनका जो पोलन ग्रेन है वो जाके किसी दूसरे प्लांट के, ध्यान से सुनो, किसी दूसरे प्लांट के स्टिग्मा के ऊपर जाके गिर जाएगा। तो इस पॉलन, इस पॉलिनेशन को, इस टाइप के पॉलिनेशन को जहां पे प्लांट ही अलग है, इसे हम लोग कहेंगे क्रॉस पॉलिनेशन। समझ में आया? समझ में आया क्या होता है सेल्फ पॉलिनेशन और क्या होता है क्रॉस पॉलिनेशन? अगर आपको इसका एग्जांपल चाहिए कि कौन से प्लांट्स के अंदर ऐसा पॉलिनेशन होता है, मतलब एक ही प्लांट के ऊपर अलग दो अलग अलग टाइप के फ्लावर आते हैं, यूनिसेक्सुअल फ्लावर आते हैं बाइसेक्सुअल प्लांट के ऊपर, तो इसका एग्जाम्पल है मेज का। मेज का एग्जाम्पल आप दे सकते हो या फिर कैस्टर का एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है। और अगर इसकी बात करूं क्रॉस पॉलिनेशन की, तो इसमें आप एग्जाम्पल दे सकते हो पापाया का। पपाया का जो प्लांट होता है, हमेशा देखना जो भी पपाया का प्लांट के ऊपर पपाया लगा हुआ होगा उसके साइड में एक दूसरा प्लांट जरूर प्रेजेंट होगा, क्योंकि पपाया का जो प्लांट होता है ना वो यूनिसेक्सुअल प्लांट होता है, तो उसके बाजू में अगर एक मेल प्लांट है तो उसके बाजू में एक फीमेल प्लांट होना जरूरी है, तभी वहां पे फर्टिलाइजेशन हो सकती है। और इसके एग्जाम्पल तो आप लोग बहुत से देखे रहोगे, सही है, समझ में आ गई बात।
तो तीन प्रकार, दो प्रकार के हम लोग ने डिफरेंस देख लिए, एक आपका सेल्फ पॉलिनेशन और एक आपका क्रॉस पॉलिनेशन। अब सेल्फ पॉलिनेशन में भी दो चीजें होती है, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन में भी दो चीजें होती हैं। एक अगर सेम फ्लावर, एक ही फ्लावर उसी के गैमेट को क्या कर रहा है, उसी के स्टिग्मा को क्या कर रहा है, पॉलिनेट कर रहा है, तो उसे हम लोग सेल्फ कहेंगे। या फिर एक ही प्लांट में दो अलग अलग फ्लावर प्रेजेंट है, उसका उड़ के इस प्लांट में चला गया, तो उसे हम लोग सेल्फ पॉलिनेशन कहेंगे। सही है। तो इसी का आगे चल के तीन डिवीजन है, इसी पॉलिनेशन के आगे चल के तीन डिवीजन है। सबसे पहला है ऑटोगैमी, उसके बाद है गैटीनोगैमी और उसके बाद है that is xenogamy. अब क्या क्या होता है तीनों में वो हम लोग थोड़ा सा वापस डिस्कस कर लेते हैं। देखो जो मैंने बताया अभी तक वही सब होगा इसके अंदर भी, ठीक है, इसके अंदर भी वही सब होगा। देखो ऑटोगैमी का मतलब क्या है, एक प्लांट है जिसमें बाइसेक्सुअल फ्लावर प्रेजेंट है, एक प्लांट है जिसके क्या प्रेजेंट है, जिसके अंदर बाइसेक्सुअल फ्लावर प्रेजेंट है। बाइसेक्सुअल फ्लावर मतलब क्या, एक ही फ्लावर पे मेल गैमेट होंगे और उसी फ्लावर पे फीमेल गैमेट होंगे, ठीक है। मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों सेम फ्लावर पे एग्जिस्ट करेंगे। तो अगर इसी का पोलन ग्रेन उड़ के इसी के स्टिग्मा पे गिर जाए, ठीक है, इसी का पोलन ग्रेन गिर के उड़ के इसी के स्टिग्मा पे गिर जाए, समझ में आ रही है बात, तो ऐसे पॉलिनेशन को हम लोग क्या कहते हैं, ऑटोगैमी, ठीक है। ऐसे पॉलिनेशन को हम लोग क्या कहते हैं, ऑटोगैमी। क्लियर है, समझ में आ गया? I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो हमेशा याद रखो जो बाइसेक्सुअल फ्लावर्स होंगे उनके अंदर, बाइसेक्सुअल फ्लावर्स के अंदर हम लोग को ऑटोगैमी देखने के लिए मिल सकती है, ठीक है। ऑटोगैमी हम लोग को देखने के लिए मिल सकती है किसके अंदर, बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर। अब देखो इसकी बात करें, इसकी बात करो, गैटीनोगैमी की बात करो, इसमें क्या होगा, एक फ्लावर है, ठीक है, एक ऐसा फ्लावर है जिसमें क्या है, एक फीमेल पार्ट और एक मेल पार्ट, समझ में आ रही है बात, ठीक है। एक ऐसा फ्लावर है जिसमें अलग अलग टाइप के फ्लावर उग रहे हैं, सही है। एक ऐसा प्लांट है जिसमें अलग अलग टाइप के फ्लावर उग रहे हैं, मतलब एक फ्लावर है जिसमें सिर्फ और सिर्फ फीमेल पार्ट है, ये आपका फीमेल पार्ट है, और एक ऐसा फ्लावर है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या है, मेल पार्ट है। तो यहां के अगर पोलन ग्रेन उड़ के इसके बाजू वाले फ्लावर पे गिर जाए, ठीक है, एक फ्लावर का नहीं, अगर एक फ्लावर का पोलन ग्रेन जाके बाजू वाले फ्लावर पे गिर जाए तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, that is geitonogamy, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, that is geitonogamy. तो गैटीनोगैमी किसके अंदर होगी, यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स में हो सकती है, लेकिन वो फ्लावर्स हमेशा सेम प्लांट पे प्रेजेंट होने चाहिए, मतलब जो प्लांट होना चाहिए वो बाइसेक्सुअल होना चाहिए, लेकिन फ्लावर यूनिसेक्सुअल होंगे तो चलेगा। साथ ही साथ ये बाइसेक्सुअल फ्लावर्स के अंदर भी हो सकती है। कैसे, कैसे, ध्यान से देखो, जैसे एक प्लांट है, ठीक है, एक प्लांट है, उसमें बाइसेक्सुअल फ्लावर लगा हुआ है, मतलब फीमेल पार्ट और मेल पार्ट, सही है। अब क्या एक प्लांट पे सिर्फ एक ही फ्लावर लग सकता है क्या? नहीं, एक प्लांट पे और भी बहुत सारे फ्लावर लग सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहां पे एक और फ्लावर लगा हुआ है और ये भी क्या है, बाइसेक्सुअल ही है, ठीक है। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि यहां का पोलन ग्रेन उड़ के इसके स्टिग्मा पे चले जाए, ठीक है, यहां का पोलन ग्रेन उड़ के इसके स्टिग्मा पे चले जाए, तो ये भी तो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर जा रहा है, सही है, ये भी तो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर जा रहा है, तो इसे भी हम लोग क्या कहेंगे, दैट इज गैटीनोगैमी ही कहेंगे। तो गैटीनोगैमी यूनिसेक्सुअल फ्लावर में भी हो सकती है और बाइसेक्सुअल फ्लावर में भी हो सकती है। लेकिन अगर ऑटोगैमी की बात करूं तो ऑटोगैमी सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिक्टली सिर्फ और सिर्फ किसमें होगी, बाइसेक्सुअल फ्लावर में, बाइसेक्सुअल फ्लावर में, सही है। और अगर गैटीनोगैमी की बात करूं तो गैटीनोगैमी स्ट्रिक्टली किसके अंदर होगा, बाइसेक्सुअल प्लांट्स में। देखो ये प्लांट भी बाइसेक्सुअल ही है क्योंकि इसके अंदर फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, लेकिन प्लांट क्या है, बाइसेक्सुअल ना, तो इसका इसके ऊपर ट्रांसफर हो सकता है, इसका इसके ऊपर ट्रांसफर हो सकता है, तो बाइसेक्सुअल प्लांट्स में ही होने वाली है, सही है। अब हम लोग बात करते हैं अपने जेनोगैमी की, ठीक है। ये दोनों ऑटो ये है सेल्फ पॉलिनेशन है, ये दोनों, ये भी सेल्फ पॉलिनेशन है और ये भी सेल्फ पॉलिनेशन है। जो हमारा क्रॉस पॉलिनेशन है दैट इज जेनोगैमी। इसमें क्या होगा, दो अलग अलग प्लांट होंगे, मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है, दो अलग अलग प्लांट होंगे। यहाँ पे एक प्लांट है फॉर एन एग्जाम्पल और यहाँ पे मैंने दूसरा प्लांट बना दिया है। तो इसमें भी एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, ठीक है, और इसमें भी एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, मतलब ऐसा फ्लावर जिसके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही टाइप के गैमेट प्रेजेंट होंगे। तो इस प्लांट में सिर्फ और सिर्फ मेल फीमेल गैमेट उगा है और इस प्लांट में सिर्फ और सिर्फ क्या उगा है, मेल गैमेट उगा है। तो अगर ध्यान सुनो, अगर इस प्लांट का, ठीक है, इस प्लांट का जो पोलन ग्रेन है वो उड़ के इसके स्टिग्मा तक आ जाए तो इसे हम लोग कहेंगे जेनोगैमी। जेनोगैमी में हमेशा क्या होता है, यूनिसेक्सुअल प्लांट्स होते हैं। जेनोगैमी में हमेशा क्या होते हैं, यूनिसेक्सुअल प्लांट्स होते हैं, मतलब अलग अलग प्लांट्स पे अलग अलग टाइप के गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं और इसे हम लोग क्या कहते हैं, दैट इज क्रॉस पॉलिनेशन, मतलब दूसरे प्लांट्स का पॉलिनेशन। समझ में आ रही है बात? अच्छा, एक और बात कि जो नेचर है वो हमेशा क्रॉस पॉलिनेशन को चाहती है, वो चाहती है कि हमेशा क्रॉस पॉलिनेशन हो, जो सेल्फ पॉलिनेशन है वो ना हो, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जितने बार सेल्फ पॉलिनेशन होगी, ठीक है, अगर खुद का ही गैमेट खुद ही पॉलिनेट होता रहेगा तो इससे आगे चल के पता है क्या होता है, इससे आगे चल के इनफर्टिलिटी हो सकती है, मतलब ये जो प्लांट है ना ये आगे चल के इनफर्टाइल बन जाएगा। तो हमेशा सेल्फ पॉलिनेशन अवॉइड की जाती है प्लांट्स के द्वारा, ठीक है, प्लांट्स के द्वारा जो सेल्फ पॉलिनेशन है वो क्या की जाती है, अवॉइड की जाती है। नेचर चाहती नहीं है कि सेल्फ पॉलिनेशन हो, हमेशा क्या प्रेफरेबल है, क्रॉस पॉलिनेशन प्रेफरेबल है, ठीक है, हमेशा क्या प्रेफरेबल है, क्रॉस पॉलिनेशन। हमेशा याद रखना जो सेल्फ पॉलिनेशन है वो अच्छी चीज बिल्कुल भी नहीं है। नेचर कभी भी नहीं चाहते कि सेल्फ पॉलिनेशन हो। अगर सेल्फ पॉलिनेशन होगा तो सेम डीएनए आएंगे, मतलब इसके पास जो डीएनए है वही डीएनए इसके पास भी है, तो अगर इन दोनों का डीएनए सेम होगा तो इससे आगे चल के जो सीड बनेगा उसका भी डीएनए क्या होगा, इन दोनों से एकदम रिजेंबल करेगा, ठीक है, एकदम सेम होगा, सही बात है। तो इससे आगे चल के हम लोग को इनफर्टिलिटी या फिर फर्टिलिटी डिप्रेशन देखने मिलेगा। मतलब ये जो आगे चल के सेल्स होंगे ना, अगर समझ लो चार पांच जनरेशन के बाद उन, वो जो सेल्स होंगे ना उनके अंदर वो आगे चल के फर्टाइल ही नहीं कर पाएंगे, फर्टिलिटी ही नहीं कर पाएंगे। तो हमेशा से याद रखना कि नेचर सेल्फ पॉलिनेशन को सपोर्ट नहीं करती, सेल्फ पॉलिनेशन नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ वो किसको सपोर्ट करती है, क्रॉस पॉलिनेशन को। क्लियर है, समझ में आ गया। अब इसके ऊपर हम लोग एक टॉपिक है, that is कुछ ये है अपने आउटब्रीडिंग डिवाइसेस करके टॉपिक है, जहां पे नेचर ये बताती है, ठीक है, नेचर कुछ ऐसे ट्रिक्स भी यूज करती है ताकि सेल्फ फर्टिलाइजेशन ना हो, ऑटोगैमी या जेनोगैमी, सॉरी ऑटोगैमी या गेटिनोगैमी ना हो, जेनोगैमी, सही है। तो वो भी हम लोग इस लेसन के, इस लेक्चर के लास्ट में हम लोग देखेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया। सो I hope आप लोग को पॉलिनेशन क्या होता है, कितने टाइप के पॉलिनेशन है, वो समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है that is agents of pollination. Agents of pollination की बात करते हैं कि कौन पॉलिनेशन करवाता है। एजेंट्स का मतलब क्या, जो आपका काम करवा दे, सही है, जो, जो काम आप खुद नहीं कर पा रहे हो वो कोई आपका करवा दे तो वो बंदा क्या है, एजेंट्स है। जैसे हम लोग टिकट निकालने के लिए जाते हैं ना, आप ट्रेन की टिकट निकालो या बस की टिकट निकालो या प्लेन की टिकट निकालो, तो उसके लिए एजेंट रहता है भैया, बोलता है भाई मैं टिकट निकाल के देता हूं, मेरा इतना इतना कमीशन है, सही है। वैसे ही पॉलिनेशन प्लांट्स कभी भी खुद नहीं कर सकते, प्लांट कभी भी उठ के नहीं जाएगा, बोलेगा ये ले पोलन ग्रेन, कभी भी पोलन ग्रेन वो खुद नहीं डाल पाएगा, ठीक है। ह्यूमंस में ऐसा हो सकता है ना, ह्यूमंस कॉपुलेशन कर सकते हैं, लेकिन प्लांट्स कभी भी खुद एक जगह से दूसरी जगह नहीं मूव कर सकते। इसीलिए कुछ एजेंट्स हैं, ठीक है, और उनकी एजेंट्स की कुछ प्रॉपर्टीज है जिसकी वजह से पॉलिनेशन पॉसिबल हो पाता है, सही है। तो कुछ एजेंट्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, that is agents of pollination में। अब मेनली दो टाइप के एजेंट्स हैं, एक आपका एबायोटिक और एक का एक आपका बायोटिक। एबायोटिक मतलब क्या, जो नॉन लिविंग थिंग्स है, ठीक है, नॉन लिविंग एजेंट्स भी हैं प्लांट पॉलिनेशन के, और कुछ बायोटिक एजेंट्स भी है अपना प्लांट पॉलिनेशन की, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एबायोटिक। अच्छा ये बताओ कि ज्यादा प्रेफरेबल क्या है, तुमको क्या लगता है, अपने मन में सोचो एक बार और कमेंट करके मेरे को बताओ कि प्लांट क्या चाहेगा कि वो एबायोटिकली पॉलिनेट हो या फिर बायोटिकली पॉलिनेट हो, ठीक है। हमेशा नेचर बायोटिक को ज्यादा प्रेफरेंस देता है, ठीक है, बायोटिक को ज्यादा प्रेफरेंस देता है, वो कभी भी एबायोटिक को इतना प्रेफरेंस नहीं देता है। ऐसा क्यों? देखो बायोटिक के अंदर जो पॉलिनेशन होती है ना वो श्योर शॉट होती है, श्योर शॉट होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो अगर एक हनी बी आई है और वो एक फ्लावर के ऊपर बैठी है नेक्टर लेने के लिए, तो वो उठ के वहां से जाके दूसरे फ्लावर के ऊपर ही बैठेगी, सही है। मतलब यहां पे पॉलिनेशन होगा इसकी गारंटी है, लेकिन यहां पे कोई गारंटी नहीं मिलती। ऐसा क्यों? क्योंकि एबायोटिक में देखो एक है विंड और एक है वाटर। अगर विंड से मतलब हवे से आपका पॉलिनेशन एक पॉलन ग्रेन एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, तो क्या पता वो विंड कहीं और चली जाए, आपका पोलन ग्रेन उठा के वो कहीं और लेके चला जाए, दूर लेके चला जाए, सही है। तो यहां पे पॉलिनेशन होगा ऐसी कोई गारंटी नहीं होती, लेकिन बायोटिक्स के अंदर मेनली आपको प्लांट्स को जो होते हैं वो गारंटी मिल जाती है कि भैया पॉलिनेशन होगा ही होगा, सही बात है। तो यहां पे पॉलिनेशन होने के ज्यादा चांसेस होते हैं एज कंपेयर टू एबायोटिक। इसीलिए प्लांट्स जो होते हैं ना वो हमेशा प्रेफर करते हैं क्या, बायोटिक पॉलिनेशन। सही है, आई होप आप लोग को इतनी चीजें समझ में आ गई होगी। अब देखो दो टाइप के पॉलिनेशन है, एक आपका एबायोटिक और एक आपका बायोटिक। बायोटिक को हम लोग जूफिली भी कहते हैं, सही है, जूफिली भी कहते हैं। देखो छोटे छोटे टॉपिक एकदम इजीली समझ में आ जाएगा आप लोग को। अगर मैं एबायोटिक की बात करूं तो एबायोटिक में दो चीजें होती है, एक आपका पॉलिनेशन विंड से होता है, मतलब हवे से हो सकता है, पोलन ग्रेन उड़ते उड़ते जा रहे हवे में। अगर आप समर्स के दिन गांव में जाओ, ठीक है, गांव में ऐसे जगह जाओ जहां पे बहुत ज्यादा खेती होती हो, तो आप लोग देखोगे एकदम येलो येलो कलर के छोटे छोटे पार्टिकल्स ऐसे हवे में उड़ते रहते हैं। वो क्या है, वो पोलन ग्रेन ही है, सही है। तो विंड से आपका पॉलिनेशन हो सकता है या फिर वाटर के अंदर पॉलिनेशन हो सकता है। वाटर के अंदर कौन से ऑर्गेनिज्म पॉलिनेट करेंगे, कौन से प्लांट पॉलिनेट करेंगे, जो एक्वाटिक है, ठीक है, जो एक्वाटिक प्लांट्स होंगे वो वाटर के अंदर पॉलिनेट करेंगे। तो जो विंड से पॉलिनेट करते हैं ऐसे प्लांट्स को हम लोग कहते हैं that is anemophily, ठीक है, एनीमोफिली। एनीमोफिली मतलब क्या, ऐसे प्लांट्स जो विंड से पॉलिनेशन करते हैं। और वाटर मतलब क्या, वाटर से पॉलिनेशन वाले क्या कहते हैं हम लोग, that is hydrophily. तो अगर हाइड्रो मतलब पानी से अगर कोई प्लांट पॉलिनेशन कर रहा है तो वो हाइड्रोफिली में आएगा, और विंड से अगर कोई पॉलिनेशन कर रहा है तो वो एनीमोफिली में आएगा। अब मैंने आप लोगों को बताया कि बायोटिक और एबायोटिक में ज्यादा प्रेफरेबल कौन सा है, बायोटिक वाला प्रेफरेबल है। लेकिन अगर मैं एबायोटिक की बात करूं, एबायोटिक में दो चीजें हैं, एक विंड और एक वाटर, ठीक है। तो विंड और वाटर में से कौन सा ज्यादा यूज किया जाता है प्लांट के द्वारा, क्या लगता है आप लोग को? ज्यादा यूज किया जाता है that is wind, ठीक है। विंड पॉलिनेशन एबायोटिक के अंदर ज्यादा होती है as compare to water pollination. क्यों? क्योंकि देखो सबसे पहली बात, वाटर के अंदर जो एक्वाटिक प्लांट्स है ना, जो मेनली जो जिनके अंदर फ्लावर होता है उसी के अंदर पॉलिनेशन होती है, तो जो भी फ्लावर्स फ्लावर्स आते हैं उन्हें हम लोग एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। अब मेनली जो एक्वाटिक प्लांट है ना उसमें बहुत कम हम लोग को एंजियोस्पर्म्स देखने मिलते हैं, वाटर के अंदर बहुत कम एंजियोस्पर्म्स हम लोग को देखने मिलते हैं एज कंपेयर टू लैंड। इसीलिए ज्यादातर पॉलिनेशन विंड के थ्रू होती है एबायोटिक के अंदर, ठीक है। ऐसे नॉर्मली बायोटिक ज्यादा होता है, लेकिन अगर मैं एबायोटिक की बात करूं तो एबायोटिक में भी विंड से ज्यादा पॉलिनेशन होती है as compare to water pollination, water से पॉलिनेशन हो, ठीक है। और अगर मैं बायोटिक की बात करूं तो बायोटिक में या तो इंसेक्ट से पॉलिनेशन हो सकती है, ठीक है। इंसेक्ट्स के पॉलिनेशन को हम लोग क्या कहेंगे, that is entomophily, ठीक है, एंटोमोफिली बोल सकते हो आप लोग। इंसेक्ट्स के पॉलिनेशन को हम लोग क्या कहेंगे, that is entomophily. उसके बाद बर्ड्स की पॉलिनेशन, बहुत सारी कुछ बर्ड्स भी होती है जैसे सनबर्ड, हमिंग बर्ड, तो वो बहुत ही छोटी छोटी बर्ड्स होती है, वो भी पॉलिनेशन करती है। आपके बुक में डायग्राम दिया होगा, फोटो दी होगी। तो अब जो बर्ड्स होती है वो भी पॉलिनेशन करती है। अगर बर्ड्स से पॉलिनेशन हो रही है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, that is ornithophily. और लास्ट है हमारा बैट, बैट आता है मैमल्स के अंदर, तो कुछ मैमल्स भी पॉलिनेशन करते हैं, ठीक है। आपके बुक में एक ही एग्जांपल है बैट का, लेकिन बहुत सारे मैमल्स है जो पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं, जैसे लीमर हो गया, लीमर एक टाइप का मैमल है जो पॉलिनेशन में हेल्प करता है, ठीक है। तो अगर बैट से पॉलिनेशन हो रही है तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, that is कायरोप्टर कायरोप्टरफिली, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। तो ये आपका मेनली डिवीजन है, ये आपका मेनली डिवीजन है किसका, Agent of Pollination का, जिसमें दो टाइप के एजेंट्स होते हैं, एक आपके एबायोटिक और एक आपके बायोटिक। बायोटिक को जूफिली भी कहते हैं और ज्यादा रिकमेंडेड कौन सा है? बायोटिक। ज्यादा प्लांट कौन सा यूज करते हैं? बायोटिक यूज करते हैं। अगर एबायोटिक की बात करूं तो एबायोटिक में भी दो टाइप है, एक आपका विंड से पॉलिनेशन और एक आपका वाटर से पॉलिनेशन। इन दोनों में से भी ज्यादा प्रेफरेबल कौन सा है? विंड पॉलिनेशन प्रेफरेबल है। क्यों? क्योंकि ज्यादातर जो एंजियोस्पर्म्स है वो आपको जमीन पे देखने मिलते हैं, ना कि एक्वाटिक। एक्वाटिक के अंदर बहुत ही कम एंजियोस्पर्म लोगों को देखने मिलते हैं, बताऊंगा मैं कौन कौन से। उसके बाद अगर बायोटिक की बात करूं तो बायोटिक में तीन टाइप हम लोग को पढ़ना है। एक इंसेक्ट से पॉलिनेशन, इंसेक्ट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एंटीमोफिली। उसके बाद बर्ड्स, बर्ड्स को हम लोग क्या बोलते हैं? दैट इज ऑर्निथोफिली। और बैट, बैट को हम लोग क्या बोलते हैं? दैट इज कायरोप्टरफिली। क्लियर है? आई होप आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। तो वन बाय वन हम लोग एक एक चीजों को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। वन बाय वन हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर कौन कौन सी चीजें होती है। तो आ जाओ, सबसे पहला है दैट इज एनीमोफिली। एनीमोफिली मतलब क्या? विंड से पॉलिनेशन। अब देखो, विंड से अगर पॉलिनेशन हो रहा है तो उस प्लांट के अंदर कौन कौन से, उस फ्लावर के अंदर कौन कौन से कैरेक्टर्स हम लोग को देखने के लिए मिलेंगे वो हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो, आप लोग ने देखा होगा कि जो फ्लावर्स होते हैं, जो हम लोग को दिखते हैं फ्लावर्स, वो बहुत ही ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कलर के होते हैं। ऐसा क्यों? क्या वो ब्यूटीफुल कलर आपके लिए है? क्या आपको अट्रैक्ट करने के लिए कि यार वो बंदा आएगा या बंदी आएगी और मुझे तोड़ के लेके जाएगी इसलिए मुझे ब्यूटीफुल कलर बनाना है? ऐसा नहीं है। ये जो प्लांट्स ब्यूटीफुल कलर बनाते हैं, ब्यूटीफुल स्मेल बनाते हैं ना, ये सब कुछ होता है इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए, ताकि इंसेक्ट्स उनकी तरफ अट्रैक्ट हो। समझ में आ रही बात? तो जितने भी प्लांट्स आप लोग देख रहे हो ना कि वो बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है, बहुत ही ब्यूटीफुल स्मेल आ रही है, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है, ये क्यों है? ताकि वो इंसेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके, ठीक है। ये नहीं है कि आप उसे तोड़ के लेके चले जाओ, समझ में आ रही है बात? तो अगर उन्हें पॉलिनेशन करना है तो उन्हें कुछ ना कुछ ऐसी स्पेसिफिक चीजें करनी पड़ेंगी ताकि उनके तरफ इंसेक्ट्स या फिर उनके तरफ दूसरे जो एजेंट्स है वो खुद की तरफ अट्रैक्ट हो सके। तो अगर मैं विंड की बात करूं तो विंड एक जो, जो फ्लावर्स होंगे जो विंड से पॉलिनेट करते होंगे, क्या वो कलरफुल होंगे? बताओ। वो बिल्कुल भी कलरफुल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि देखो, उनको विंड से पॉलिनेशन करना है, उनको किसी भी इंसेक्ट से मतलब नहीं है, उनको किसी भी स्मेल से मतलब नहीं है, सही है। तो उनको उनके वो अपना एनर्जी क्यों वेस्ट करे भाई, सिंपल सी बात है। देखो, जो कलर है, जो ऑर्डर है, इस सबको बनाने में बहुत ज्यादा एनर्जी लगती है प्लांट की। एनर्जी इन द सेंस उसके अंदर हार्मोन्स लगते हैं, प्रोटीन्स लगते हैं, इनको बनाने में एनर्जी लगेगी। तो अगर किसी भी प्लांट्स को विंड से पॉलिनेशन करना है, ठीक है, विंड से पॉलिनेशन करना है, तो वो कभी भी कलरफुल नहीं होगा, ठीक है, वो कभी भी उसका अच्छा अच्छा स्मेल नहीं आएगा, ठीक है, समझ में आ रही बात। ऐसा सारी, ये सारी चीजें प्लांट्स के अंदर नहीं देखने मिलेंगी, फ्लावर के अंदर नहीं देखने के लिए मिलेंगे। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज को यहाँ पे अट्रैक्ट नहीं करना है। देखो, विंड कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है, उसको हम लोग को अट्रैक्ट नहीं करना है। हवा तो चलेगी ना, हवा तो हर जगह चलेगी, सही है। तो कुछ ऐसे फीचर्स हैं, कुछ ऐसे फ्लावर्स के फीचर्स हैं, अगर फ्लावर्स एनीमोफिली फॉलो कर रहा है तो उसके अंदर कुछ ऐसे फीचर्स होना जरूरी है। सबसे पहला क्या है, the flower does not have colour, odour और नेक्टर, ठीक है। फ्लावर के पास कभी भी कलर नहीं होगा, ठीक है, ताकि वो कलर की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। ऑर्डर नहीं होगा मतलब स्मेल नहीं होगा, और नेक्टर नहीं होगा, ठीक है। नेक्टर क्या होता है? नेक्टर एक ऐसा हम लोग बोल सकते हैं एक ऐसा जूस होता है जो कि सिक्रीट किया जाता है एक ग्लैंड के द्वारा, जिस ग्लैंड का नाम है नेक्टोरिस, ठीक है, जो एक हम लोग बोल सकते हैं एक रिवॉर्ड होता है प्लांट्स का। प्लांट्स अगर, प्लांट्स का अगर आप पॉलिनेशन करके दे रहे हो, ठीक है, तो प्लांट्स, प्लांट्स, अ, एनिमल्स को कुछ तो देगा, इंसेक्ट्स को कुछ तो देगा, तो वो नेक्टर देता है, ठीक है। नेक्टोरिस नाम का ग्लैंड होता है जहां से नेक्टर रिलीज होता है, सही है। इसके अंदर जो क्वांटिटी ऑफ पोलन ग्रेन होती है वो बहुत ज्यादा होती है, quantity of pollen grain is huge. ऐसा क्यों? देखो जो पोलन ग्रेन है वो हमें हवा में उड़ने वाले, तो अगर बहुत ही कम पोलन ग्रेन अगर मैं हवा में उड़ाऊं तो उनकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है ना कि वो आगे चल के स्टिग्मा तक पहुंच पाएंगे, सही बात है, उनकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, क्या पता, अ, हजारों लाखों तो उड़ गए हवा में, सही है। तो इनकी क्वांटिटी बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा, समझ में आ रही बात, ताकि इतने सारे पोलन ग्रेन बनाए तो उसमें से एक तो यार पहुंच जाए, अगर एक भी पहुंच गया तो इनका मिशन सक्सेसफुल हो जाएगा, सही है। तीसरा पॉइंट क्या है, pollen must be light, dry and non sticky, ठीक है। इनका जो पोलन है वो हमेशा लाइट होना चाहिए, मतलब हल्का होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए और नॉन स्टिकी होना चाहिए। क्यों? देखो, क्योंकि अगर ये लाइट होगा, ठीक है, तभी ये विंड के विंड में क्या कर सकता है, यहां से वहां मूव कर सकता है, सही है। ड्राई होगा, सिंपल सी बात है, तभी लाइट होगा, इसका वेट कम होगा और नॉन स्टिकी होगा। अगर देखो, अगर ये स्टिकी रहता, अगर मान लो ये स्टिकी रहता और आप लोग रोड पे चल रहे होते तो ऐसे बहुत ऐसे जोर से हवा आती, उसके अंदर बहुत सारे पोलन ग्रेन आते और आपके पूरे बॉडी पे चिपक जाते। तो अगर पोलन ग्रेन आपके बॉडी पे चिपक गए तो वो स्टिग्मा तक कैसे पहुंचेंगे भाई? तो इसमें कभी भी जो पोलन ग्रेन होता है ना वो हमेशा नॉन स्टिकी होता है, लेकिन इसमें जो स्टिग्मा होती है ना वो स्टिकी होती है, ठीक है। जो स्टिग्मा होती है वो स्टिकी होती है, क्यों? क्योंकि स्टिग्मा फटाक से क्या कर लेगी, पोलन ग्रेन को पकड़ लेगी, क्योंकि पोलन ग्रेन स्टिकी नहीं है। समझ में आ रही है बात? उसके बाद हमारा पॉइंट क्या है, that is stamen and carpel must be exposed and long, ठीक है। जो देखो फॉर एग्जांपल अगर ऐसा फ्लावर है, ठीक है, ऐसा फ्लावर है, ठीक है, तो इसका जो मेल पार्ट है वो ऐसे से बाहर निकला रहता है, ऐसे बाहर निकला रहता है, ताकि जब हवा आए तो इस पूरे के पूरे पोलन ग्रेन को यहां से उड़ा के लेके चले जाए। साथ ही साथ जो इसका स्टिग्मा है, दैट इज फीमेल पार्ट, वो भी ऐसे बाहर निकला हुआ रहता है, ताकि जब हवा आए तो इस पे कुछ ना कुछ पोलन ग्रेन चिपक पाए, ठीक है, इस पे कुछ ना कुछ पोलन ग्रेन चिपक पाए। यही लिखा हुआ है यहाँ पे, that is stigma of carpel must be exposed and long, ठीक है, ये हमेशा बाहर होने चाहिए और लंबे होने चाहिए। समझ में आई बात? उसके बाद लास्ट पॉइंट क्या है, that is flower generally have single ovule. अब देखो अगर बहुत सारे ओव्यूल होंगे, ठीक है, अगर विंड वाले पॉलिनेशन वाले फ्लावर में बहुत सारे ओव्यूल होंगे तो यहां तो अगर हम लोग को एक आ, क्या बोल सकते हैं पोलन मिलना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, कम, बहुत ही कम पोलन मिल रहा है हवा की वजह से, तो एक भी पोलन मिल जाए तो भैया इसका फर्टिलाइजेशन हो जाना चाहिए, इसीलिए इसके पास सिंगल ओव्यूल होता है, ठीक है, इसके पास हमेशा क्या होता है, सिंगल ओव्यूल होता है। समझ में आई बात? तो ये कुछ ऐसे की फीचर्स है, कुछ साइलेंट फीचर्स है जो किसके पास होने चाहिए, ऐसे प्लांट, ऐसे फ्लावर्स के पास होने चाहिए जो एनिमोफिली या फिर यदि यानी विंड पॉलिनेशन को फॉलो कर रहा है। समझ में आई बात? समझ में आई बात? नेक्स्ट है दैट इज हाइड्रोफिली। हाइड्रोफिली मतलब क्या, वाटर से पॉलिनेशन हो रहा है, सॉरी विंड लिख रहा हूं, समझा? ठीक है, वाटर से पॉलिनेशन हो रहा है। अब देखो वाटर वाले प्लांट की ना बहुत दिक्कत है। एक तो सबसे पहली बात, बहुत ही कम एक्वाटिक ऐसे एनिमल्स है जो कि क्या है, दैट इज, uh, फ्लावरिंग प्लांट है, ठीक है, एंजियोस्पर्म्स है। उसके बाद, उसके बाद इसमें भी कुछ ऐसे प्लांट्स है, ठीक है, कुछ ऐसे प्लांट्स है जो, uh, पानी में रहने के बाद भी वो इंसेक्ट्स के द्वारा पॉलिनेट कर किए जाते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं, देखो बहुत ही कम एंजियोस्पर्म्स पहली बात तो वाटर के अंदर मिलते हैं, उसमें से भी कुछ ऐसे एंजियोस्पर्म्स हैं जो वाटर के अंदर प्रेजेंट होकर भी वो इंसेक्ट द्वारा पॉलिनेट करते हैं, वो पानी के ऊपर रिलाई ही नहीं करते। समझ लो कितनी बेइज्जती है, अ, एंड हाइड्रोफिली की। तो मैंने क्या बोला, ध्यान सुनो, सबसे पहली बात बहुत ही फ्यू एक्वाटिक एंजियोस्पर्म्स है, बहुत ही कम एक्वाटिक एंजियोस्पर्म लोगों को मिलते हैं, पर उसमें से भी कुछ ऐसे हैं जो पॉलिनेशन किसके द्वारा करते हैं, एंटीमोफिली, मतलब इंसेक्ट्स के द्वारा। किसके द्वारा करते हैं, इंसेक्ट्स के द्वारा, मतलब पानी के अंदर प्रेजेंट होकर भी पानी से पॉलिनेशन नहीं करेंगे। इसके एग्जांपल्स कौन-कौन से हो सकते हैं, तो जैसे वाटर हाइसिंथ, ठीक है, वाटर लिली, बहुत ही ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फ्लावर है। अब ये ब्यूटीफुल क्यों है, क्योंकि इनको इंसेक्ट को क्या करना है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है, तभी ये किससे पॉलिनेट हो रहे हैं, इंसेक्ट्स के पॉलिनेट हो रहे हैं, ठीक है। आप लोग देखा होगा ना, जो कमल का फूल होता है वो भी किसके अंदर होता है, वाटर के अंदर ही होता है, लेकिन वो कभी भी वाटर के द्वारा, अ, पॉलिनेट नहीं होता, ठीक है। कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो वाटर के द्वारा पॉलिनेट होते हैं, that is pollination from hydrophily. दो हैं, अगर मैं फ्रेश वाटर की बात करूं तो उसमें एग्जांपल दो ही नहीं है सिर्फ, वैसे बहुत सारे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, जैसे वैसिलिनेरिया का, ठीक है, वैसिलिनेरिया का एग्जांपल दिया हुआ है, और एक आपको एग्जांपल दिया हुआ है मरीन में जैसे सी ग्रासेस का, ठीक है, सेक ग्रासेस लिखा हुआ है मैंने, उसका है सी ग्रासेस, ठीक है। अगर मैं बताऊं वेलिसनेरिया के अंदर कैसे पॉलिनेशन होता है तो मैं आप लोगों को बताता हूं, ध्यान से सुनो कैसे पॉलिनेशन होता है। फॉर एग्जाम्पल ये आपका वाटर का लेवल है, ठीक है, ये वाटर का लेवल है, और इस वाटर के लेवल से यहां से ऐसे नीचे से ऐसे प्लांट गया हुआ है, ऐसे प्लांट गया हुआ है, ठीक है, और इसका जो फीमेल पार्ट है वो ऐसे वाटर के ऊपर ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, इसका जो फीमेल पार्ट है वो वाटर के ऊपर लगा हुआ है। सेम टू सेम ऐसा ही बाजू में दूसरा एक ऐसा प्लांट गया हुआ है, दूसरा एक प्लांट गया हुआ है, ठीक है। अब देखो हमेशा याद रखना एक बात बहुत ही अजीब होती है कि इनका वेसिलिनेरिया का जो फीमेल पार्ट होता है वो वाटर के सरफेस के ऊपर होता है, लेकिन जो मेल पार्ट होता है ना वो पानी के अंदर होता है। वो कहां पे होता है, पानी के अंदर, मतलब कहीं यहां कहीं जर्मिनेट होता है इनका मेल पार्ट, ठीक है, कहीं यहां कहीं जर्मिनेट होता है मेल पार्ट। तो जैसे ही मेल पार्ट पूरी तरीके से क्या हो जाता है, फॉर्म हो जाता है पूरी तरीके से, डेवलप हो जाता है, तो वो यहाँ से ऐसे आता है ऊपर, ठीक है, यहाँ से ऐसे ऊपर आता है और फिर ये पानी के थ्रू ऐसे तैरते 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 कहाँ चला जाता है, वो फीमेल पार्ट में चला जाता है, ठीक है। ये एग्जांपल है किसका, वेलिस्नेरिया का। सेम टू सेम ऐसा होता है सी ग्रास के अंदर, बट ये कहाँ पाए जाते हैं, मरीन वाटर के अंदर। समझ में आ गया? सो आई होप आप लोग को हाइड्रोफिली वाला एग्जांपल भी समझ में आ गया। अब देखो नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ जूफिली में, ठीक है, दैट इज बायोटिक में। अब बायोटिक के अंदर देखो, बायोटिक की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है एंटीमोफिली, यानी इंसेक्ट द्वारा पॉलिनेट हो होने वाले प्लांट्स, ठीक है, इंसेक्ट द्वारा पॉलिनेट होने वाले प्लांट्स। अब बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, जैसे हनी बीज हैं, बटरफ्लाईज हैं, ठीक है। आपको जितने भी आसपास प्लांट फ्लावर के ऊपर जो भी इंसेक्ट दिखते हैं ना, जो भी नेक्टर के लिए यहाँ वहां घूमते हैं, वो सारे के सारे किसके अंदर आएंगे, आपके एंटीमो एंटीमोफिली के अंदर आते हैं। देखो आप लोग देखा होगा भंवरा होता है, ठीक है, जो फ्लावर के आसपास घूमता रहता है, तो वो भी किसके अंदर आएगा, एंटीमोफिली के अंदर आएगा। तो अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं, ठीक है, अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं तो सबसे पहली बात, इनके अंदर कलर होना चाहिए। अगर कलर नहीं होगा तो कोई भी इंसेक्ट इनकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, ठीक है। फिर इनके पास ऑर्डर होना चाहिए, ठीक है, इनके पास स्मेल होनी चाहिए, सुगंध होनी चाहिए। तो अगर इनके पास स्मेल नहीं होगी, ठीक है, अगर इनके पास स्मेल नहीं होगी तो कोई भी जो अलग अलग टाइप के फ्लावर्स है, ठीक है, अलग अलग टाइप्स के दैट इज इंसेक्ट्स हैं, वो भी क्या आएंगे, इनके पास नहीं आएंगे। समझ में आ रही बात, ठीक है, इनके पास नहीं आएंगे। समझ में आ रही है बात। उसके बाद उसके बाद नेक्टर होना चाहिए, ठीक है। नेक्टर क्या होता है, ठीक है, नेक्टर क्या होता है मैंने अभी आप लोगों को बताया, ये एक जूस है जो कि सिक्रेट किया जाता है नेक्टोरिस ग्लैंड के द्वारा, ठीक है, नेक्टोरिस ग्लैंड के द्वारा। ये एक बोल सकते हैं एक गिफ्ट है, एक ये है बोल सकते हैं, क्योंकि इंसेक्ट क्या कर रही है, काम कर रही है, पॉलिनेशन करके दे रही है ना प्लांट का, तो एक रिवॉर्ड मिलता है इंसेक्ट्स को, दैट इज नेक्टर, ठीक है। और भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जो आप लोग के बुक में दी हुई है, ठीक है, तो उसे एक बार जरूर से रीड आउट कर लेना। और भी बहुत सारी चीजें इसमें इंक्लूड आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल इनका जो ऑर्डर होता है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, अरोमा बहुत ही स्ट्रांग होता है, दूर दूर तक फैला होता है, ठीक है। साथ ही साथ ये मेनली डे टाइम में ही ब्लॉसम होते हैं। ब्लॉसम मतलब क्या, जो खिलते हो ना फ्लावर से खिलते हैं, तो ये मेनली जब दिन का टाइम होता है तब ये खिलते हैं। क्यों? क्योंकि जो जो इंसेक्ट्स होते हैं ना वो रात में ट्रेवल नहीं करते, वो रात में कभी भी अपना नेक्टर लेने के लिए नहीं निकलते, तो वो हमेशा किसमें ट्रेवल करेंगे, दिन में ट्रेवल करेंगे, तो हमेशा डे टाइम में ही आपको मिलेंगे। समझ में आ रही बात? तो ये सारे प्लांट्स क्या है, दैट इज एंटीमोफिली। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट है दैट इज बर्ड से, ठीक है, बर्ड से पॉलिनेट होने वाले प्लांट। बर्ड से पॉलिनेट होने वाले प्लांट्स कौन कौन से, कौन कौन से बर्ड से होते हैं, तो दो एग्जांपल है, एक है सनबर्ड और एक है हमिंग बर्ड। दोनों बहुत ही छोटे बर्ड्स होते हैं। इनफैक्ट जो हमिंग बर्ड है ये पूरे दुनिया का सबसे छोटा बर्ड है, ठीक है, पूरे दुनिया का सबसे छोटा बर्ड होता है हमिंग बर्ड। तो ये बहुत ही छोटे छोटे बर्ड्स है, ठीक है, बहुत ही छोटे छोटे बर्ड्स है जो क्या करते हैं, पॉलिनेशन करते हैं, मतलब पॉलिने जो फ्लावर के अंदर नेक्टर लेने के लिए जाते हैं, ठीक है, नेक्टर लेने के लिए जाते हैं और वहां से वो क्या कर देते हैं, पॉलिनेशन कर देते हैं। सही है।
अगर मैं बात करूं तो इनके पास देखो बाकी के सारे कैरेक्टर्स वही है जो मैंने अभी आप लोगों को बताया, कुछ एक डिफरेंट कैरेक्टर वो मैं आप लोग को लिख के देता हूं, जैसे फ्लावर जनरली विदाउट फ्रेग्रेंस, ठीक है। इनमें जो फ्लावर्स होगा, ऐसे फ्लावर्स जो बर्ड के द्वारा पॉलिनेट किए जा रहे हैं, उनके पास जनरली फ्रेग्रेंस नहीं होता, ठीक है, फ्रेग्रेंस नहीं होता। ऐसा क्यों? क्योंकि जो बर्ड की सेंस ऑफ स्मेल है, बर्ड की जो सेंस ऑफ स्मेल है वो बहुत ही पुअर है, बर्ड्स अच्छे से स्मेल नहीं कर पाते, इसीलिए इनके अंदर जो फ्लावर्स डेवलप होंगे, ऐसे फ्लावर्स जो बर्ड के द्वारा पॉलिनेट किए जाते हैं, वो फ्लावर्स कभी भी फ्रेग्रेंस इतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं होगी। क्लियर है, समझ में आ गया? I hope आप लोग को। और तीनों बाकी सारे पॉइंट सेम टू सेम है, बाकी सारे पॉइंट आप लोग यही वाले लिख सकते हो, यही वाले सारे पॉइंट्स आप लोग वहां के अंदर भी उसमें भी लिख सकते हो। क्लियर है? और जो हमारा लास्ट है that is bat के थ्रू, ठीक है, बैट के थ्रू पॉलिनेट होने वाले प्लांट्स, ठीक है। अब इसके अंदर देखो बैट जो होता है ना, बैट के अंदर ये अच्छी बात होती है कि वो एक पोलन ग्रेन को बहुत दूर दूर तक लेकर जा सकता है, ठीक है, एक पोलन ग्रेन को बहुत ही दूर दूर तक लेकर जा सकता है, तो इससे जेनोगैमी होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, सही है। अब इसके अंदर क्या है, हमेशा देखो बैट होता है ना, वो हमेशा रात में ट्रेवल करता है, वो हमेशा नाइट में ट्रैवल करता है। तो जितने भी फ्लावर्स बैट के द्वारा पॉलिनेट होंगे उनमें कोई भी आपको कलर देखने के लिए नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि बैट को रात में क्या, रात में किसको कलर देखना है, तो प्लांट जो फ्लावर होगा वो अपनी एनर्जी खर्च ही नहीं करेगा ना फालतू की कलर बनाने के लिए, क्योंकि कलर का कोई यूज ही नहीं है। तो ऐसे फ्लावर्स जो होंगे वो जनरली यहाँ पे कोई भी कलर शो नहीं करेंगे, लेकिन इनका जो स्मेल होगा ना वो बहुत ही स्ट्रांग होगा, इनका जो स्मेल होगा वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होगा। आप लोग ने मोगरा का फ्लावर देखा होगा, तो मोगरा का फ्लावर ऐसा फ्लावर होता है जिस जो एकदम व्हाइट कलर का होता है, जिसके अंदर कोई कलर नहीं होता, लेकिन अगर आप उसके आसपास से गुजरो तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे आसपास कोई मोगरा का फ्लावर है, क्योंकि इसका स्मेल बहुत ज्यादा होता है। समझ में आ रही बात? तो I hope आप लोग को ये वाला टॉपिक भी समझ में आ गया होगा। बाकी सारे पॉइंट सेम टू सेम है। सो यहाँ पे हमारा जो Agents of Pollination है वो खत्म होता है। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है, एक छोटा सा टॉपिक है दैट इज ब्रीडिंग डिवाइसेस, ठीक है, आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। अब आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस का मतलब क्या है? आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस कुछ ट्रिक्स है नेचर की, ध्यान से सुनो। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस कुछ नेचर की ट्रिक्स है ताकि ऑटोगैमी ना हो पाए। मैंने आप लोगों को बताया था ना कि ऑटोगैमी अच्छी बात नहीं है, ठीक है, ऑटोगैमी नेचर नहीं चाहती कि ऑटोगैमी हो, इसीलिए नेचर ने कुछ ऐसी ऐसी चीजें खेली है, ऐसे ऐसे ट्रिक्स खेले हैं जिसकी वजह से ऑटोगैमी नहीं हो पाती। तो सबसे पहला पॉइंट पढ़ो, मैंने सब आपके लिए लिख कर लाया, आपको कोई भी टेंशन नहीं लेने की जरूरत है। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो और इसको पढ़ लेना, ठीक है, ध्यान से आप लोगों को सब समझ में आ जाएगा। सबसे पहला पॉइंट क्या है, that is male and female gamete do not develop simultaneously. सबसे पहला काम क्या किया नेचर ने कि जो मेल गैमेट है और फीमेल गैमेट है उसको एक साथ डेवलप ही नहीं होने दिया। तो अगर एक टाइम पे मेल गैमेट डेवलप हुआ और फीमेल गैमेट डेवलप ही नहीं हुआ तो ये इसको पॉलिनेट ही नहीं कर पाएगा, तो सेल्फ पॉलिनाइजेशन नहीं हुई। या फिर कभी-कभी फीमेल गैमेट पहले डेवलप हो जाएगा, मेल गैमेट डेवलप नहीं हो पाएगा, तो जब इसके ऊपर इसका पोलर ग्रेन ही नहीं पड़ेगा तो सेल्फ फर्टिलाइजेशन, सेल्फ पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा। सही है, इस चीज को हम लोग कहते हैं दैट इज डाइकोगैमी, ठीक है, डाइकोगैमी, डाइकोगैमी का यही मतलब है। डाइकोगैमी का मतलब क्या है कि दोनों साइमल्टेनियसली फर्टिलाइज या फिर डेवलप ना हो। अब दो टाइप है डाइकोगैमी के, एक है प्रोटेंड्री और एक है प्रोटोगनी, ठीक है, एक है प्रोटेंड्री और एक है प्रोटोगनी। प्रोटेंड्री मतलब क्या कि जब मेल गैमेट पहले, मेल गैमेट पहले फर्टिलाइज हो जाए और फीमेल गैमेट बाद में फर्टिलाइज हो, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटेंड्री। और सेम इसका उल्टा, डायरेक्ट इसका उल्टा, that is अगर फीमेल गैमेट पहले फर्टिलाइज हो जाए, ठीक है, फीमेल गैमेट पहले फर्टिलाइज हो जाए और मेल गैमेट बाद में फर्टिलाइज हो, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, that is protogeny. समझ में आ गया? तो डाइकोगैमी, डाइकोगैमी का मतलब क्या होता है कि दोनों अलग अलग टाइम पे फर्टिलाइज होने चाहिए, एक साथ फर्टिलाइज नहीं होने चाहिए। अगर मेल पहले फर्टिलाइज हो रहा है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, प्रोटेंड्री। अगर फीमेल पहले फर्टिलाइज हो रही है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, that is protogeny. समझ में आ गई बात? तो ये पहला नेचर की, नेचर की ट्रिक है जिससे जो ऑटोगैमी है वो अवॉइड हो सके। सही है। दूसरा क्या है, male and female organ present away from each other that pollen will never reach stigma. मतलब क्या बोल रहे हैं कि जो मेल है और जो फीमेल है वो एक ऐसे लेवल पे रख दो, ठीक है, दोनों को ऐसे लेवल पे रख दो ताकि जो, जो पोलन ग्रेन है वो स्टिग्मा तक पहुंच ही ना पाए। जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं आप लोगों के प्लांट बना के दिखाता हूं, ये आपका फीमेल गैमेट है फॉर एग्जाम्पल, ये फीमेल गैमेट है, और जो पोलन ग्रेन है ना, यानी जो स्टिग्मा है ना, जो एंथर है, उसको ऐसे बाहर लगा दो, ऐसे बाहर लगा दो। तो अब इसमें जो पोलन ग्रेन बनेंगे, इसमें जो पोलन ग्रेन बनेंगे वो कभी यहां तक पहुंच ही नहीं पाएंगे, ठीक है, वो कभी यहां तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो ये भी एक ट्रिक है जो आपकी नेचर खेल रही है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, that is heterostyle या फिर हेट्रोमॉर्फी, ठीक है, समझ में आया? हेट्रोमॉर्फी मतलब क्या होता है, that is male and gamete, जो मेल और फीमेल गैमेट है, जो ऑर्गन्स हैं, उनको अलग अलग जगह प्लेस कर दो ताकि ये एक दूसरे तक पहुंच ही ना पाए और सेल्फ फर्टिलाइजेशन रुक जाए। उसके बाद तीसरा पॉइंट है that is self incompatibility. Income self incompatibility मतलब क्या कि खुद का जो पोलन ग्रेन आ रहा है, स्टिग्मा ही उसे क्या कर दे, अवॉइड कर दे, बोले कि नहीं भैया मैं इसके साथ पॉलिनेशन नहीं कर सकती, इसके साथ फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकती। तो अगर खुद का ही स्टिग्मा खुद के ही पोलन ग्रेन को रिजेक्ट कर दे तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, that is self incompatibility. सही है, खुद का ही जो पोलन ग्रेन है वो कंपैटिबल नहीं है, खुद का ही जो पोलन ग्रेन है वो कंपैटिबल नहीं है, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, that is self incompatibility. और जो हमारा चौथा पॉइंट है that is production of unisexual flower, जिसे हम लोग यूनिसेक्सुअलिटी भी कहते हैं। सही है, तो अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर बनेंगे तो भैया ऑटोगैमी होने का चांस ही नहीं है, सेल्फ फर्टिलाइजेशन होने का चांस बहुत ही ज्यादा कम हो जाता है। क्लियर है? तो I hope आप लोग को आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ आज का हमारा topic that is pollination and agents of pollination आप लोग को समझ में आ गया होगा, साथ ही साथ टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन भी समझ में आ गया होगा। जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम लोग मेनली पोलन पिस्टल इंटरेक्शन, देखो अभी हम लोग ने पॉलिनेशन करवा दिया, ठीक है, देख रहे हो अभी तक हम लोग कहां पहुंचे हैं, मेल गैमेट बनाया था, फीमेल गैमेट बनाया था, फिर मेल गैमेट को फीमेल गैमेट तक पहुंचा दिया हम लोग ने, यानी पॉलिनेशन करवा दिया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, जब ये जब ये आपका फीमेल गैमेट के ऊपर, ठीक है, फीमेल गैमेट के ऊपर मेल गैमेट पहुंचेगा, यहाँ पे मेल गैमेट पहुंचेगा, तो अब इसके आगे क्या होगा, ठीक है, इसके आगे होगा पोलन पिस्टल इंटरेक्शन, मतलब पोलन ग्रेन और पिस्टल के बीच में, पिस्टल यानी कार्पेल के बीच में कुछ इंटरेक्शन होगा, ठीक है। तो वो हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। उसके बाद हम लोग उसी लेक्चर में आगे डबल फर्टिलाइजेशन भी खत्म कर देंगे, ठीक है, चलेगा। सो आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो गया बट कोई बात नहीं, आप लोग हर चीज इजीली आप लोग पढ़ लोगे, सही है। सो आई होप आप लोग को लेक्चर में मजा आया होगा। अगर आपको लेक्चर में मजा आया, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और अपने सारे दोस्तों तक फैला दो ये वीडियो, ताकि सबको पता चल पाए, सब लोग इतनी अच्छी तरीके से इतने आसानी से बायोलॉजी को पढ़ पाए। क्लियर है, समझ में आया? सो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरे को इंस्टाग्राम पे आके मैसेज और फॉलो जरूर से कर लेना, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।